आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं motherson Sumi stock के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि कंटिन्यूअस आप देखेंगे कि मार्केट में वॉलेटिलिटी बनी हुई है, लेकिन ऑटो सेक्टर आउट परफॉर्म करते हुए दिख रही है। Motherson Sumi stock personally one of my favourite stock है ऑटो सेक्टर से, और ये स्टॉक अपने बोनस के लिए भी जाना जाता है। कुछ समय पहले कंटिन्यूअस इस स्टॉक में बोनस भी आते हुए दिखा था। ऑलरेडी ये स्टॉक अराउंड forty forty fifty percent तक का डाउन ट्रेंड है। अगर रिसेंट के हाई से देखेंगे 250 के हाई के बाद कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड रहा है। पर्सनली मार्केट के इस वॉलेटिलिटी में अगर आप कंजर्वेटिव वे से भी सोचेंगे तो ज्यादा डाउन ट्रेंड इस स्टॉक में नहीं दिखेगा। 124 के आसपास के प्राइस पे ये स्टॉक ट्रेड होते हुए दिख रहा है। मैक्सिमम डाउन ट्रेंड इस स्टॉक में 110 तक के लेवल का दिख सकता है। आज का एपिसोड में इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि इस समय ये स्टॉक 20 डे मूविंग एवरेज के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। इस स्टॉक में 118, 116 के स्टॉप लॉस को लगा करके 135, 140 के टारगेट के लिए शॉर्ट टू मीडियम टर्म में ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि जहां ऑटो सेक्टर कंटिन्यूअसली परफॉर्म कर रही है तो motherson Sumi अंडर परफॉर्म रही है। और पर्सनली मेरा मानना है मीडियम टर्म यानी सिक्स मंथ के लिए भी आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो रिस्क बहुत लिमिटेड और रिवार्ड काफी ह्यूज है। और इस स्टॉक में 180 प्लस तक के target surely within six month में दिख सकता है।